नमस्कार, IndiaTV पर आपका स्वागत है। आज बात हो रही है EXIT POLL की। नतीजे आने में 24 घंटे से भी कम का समय बचा है और अब हम बात कर रहे हैं पूर्वांचल की कि आखिर पूर्वांचल की तस्वीर क्या निकलकर सामने आ रही है। इससे पहले हमने आपको दिखाया किस तरह से बीजेपी की वीआईपी सीट, समाजवादी पार्टी की वीआईपी सीट, यादव बहुल सीट और इसके अलावा मुस्लिम सीटों की फोरकास्ट हमने आपको दिखाई है जो EXIT POLL. अब आपको लेकर चलते हैं पूर्वांचल। पंकज जी,
बिल्कुल, तो हम अगर आपको पूर्वांचल की हम बात करें, जैसे कि पवन बता रहे हैं, तो सीट जो है वो बिधुना की है। इसमें बीजेपी प्लस यानी रिया शाक्य जो है उनकी उम्मीदवार हैं। उसके अलावा अगर समाजवादी पार्टी की बात करें तो रेखा वर्मा समाजवादी पार्टी की उम्मीदवार हैं और यहां जीत मिलती नजर आ रही है समाजवादी पार्टी की रेखा वर्मा को। पवन,
तो बिधुनी में यहां रेखा शर्मा, ये पूरा यादव बहुल सीटों का एक आप कैटलॉग देख सकते हैं। करहल, जसवंत नगर, मैनपुरी, जसराना, फिरोजाबाद, शिकोहाबाद, सिरसागंज, अलीगंज, और इसमें अगर आप देखेंगे तो दो, चार, छह, आठ, नौ सीटें क्लियर समाजवादी पार्टी जीत रही है, जबकि एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात सीटों पर टफ मुकाबला है और यादवों के गढ़ एटा में बीजेपी की सीट है।
बिल्कुल, एक बार अपने दर्शकों को जरा पवन फिर से बता दें कि जो हरा रंग आप देख रहे हैं ये समाजवादी पार्टी, यहां पर जितनी सीटें समाजवादी पार्टी को मिलती नजर आ रही हैं, ग्रे रंग यानी ये टफ फाइट वाली सीटें हैं, और जो ऑरेंज कलर आप देख रहे हैं, भगवा रंग जो देख रहे हैं, वो बीजेपी के खाते में नजर आती दिख रही है। तो ये हम सीटों का आपको लेखा जोखा बता रहे हैं।
तो अगली अगली सीट है दिबियापुर। इसकी तस्वीर EXIT POLL में क्या निकल कर आ रही है वो आपको दिखा देते हैं। लाखन सिंह राजपूत मैदान में है जिनका मुकाबला प्रदीप यादव के साथ है और नतीजा कांटे की टक्कर, यानी इस सीट बिधुना में भी लाखन सिंह राजपूत और प्रदीप यादव के बीच कांटे की टक्कर है। यादवों के गढ़ में अगर राजपूत टक्कर दे रहा है तो कास्ट कॉम्बिनेशन आप समझ सकते हैं किस तरीके से। और इसके बाद एक और सीट टफ फाइट में शामिल पंकज जी।
बिल्कुल, और हम लगातार आपको बता रहे हैं कि जो हरा रंग आप देख रहे हैं समाजवादी पार्टी जो है यादव बहुल सीटों का ये लेखा जोखा है। और आप यहां देखिए एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, नौ सीटों में बढ़त बनाती हुई जीतती हुई नजर आ रही है समाजवादी पार्टी। और ये जो ग्रे कलर आप देख रहे हैं ये हम आपको लगातार बता रहे हैं, ये वो सीटें हैं जहां कड़ा मुकाबला है, जहां कांटे की टक्कर है, यानी कोई भी जीत सकता है। तो ये काफी टफ फाइट यहां नजर आ रही है।
हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि 2017 के चुनाव में इसी इलाके की या कहें कि यादव बेल्ट में 43 सीटें भारतीय जनता पार्टी ने जीती थी, जिसके बाद कहा था कि हमने यादवों का किला ध्वस्त किया है। और उसके बाद की तस्वीर दिबियापुर में यहां कांटे की टक्कर है। तो कांटे की टक्कर अभी ज्यादा है। यह चुनाव तय करेंगे कि सचमुच यादवों के गढ़ में सेंध लग पाई है या नहीं। अगली सीट आपको दिखा देते हैं। जी पंकज।
बिल्कुल, तो ये सीट जो है ये गोपालपुर की सीट है और यहां पर अगर आप देखें तो यहां सीधे सीधे समाजवादी पार्टी जो है जीतती हुई नजर आ रही है। सत्येंद्र राय बीजेपी के उम्मीदवार हैं, जबकि समाजवादी पार्टी के नफीस अहमद, यानी ये वो नाम है पवन जो हमेशा से चर्चा में रहा है। और यहां अगर देखें नफीस अहमद सीधे सीधे लीड नजर आ रही है उनकी और जीतते हुए नजर आ रहे हैं। ये हम बात कर रहे हैं गोपालपुर की।
इस पूरी तस्वीर को देखकर अगर आप समझे कि ये इतना कड़ा मुकाबला क्यों है और सिर्फ एक केसरिया रंग क्यों है, तो आपको बता दें कि ये यादव बहुल सीटों का लेखा जोखा है और यहां पे अतिरिक्त ग्रे कलर का होना यानी इस रंग का होना समाजवादी पार्टी के लिए चुनौती है, क्योंकि अगर समाजवादी पार्टी अपने गुण में ही संघर्ष करती नजर आ रही है तो आगे दिक्कत होगी।
बिल्कुल, तो चलिए अब अगली सीट की तरफ बढ़ते हैं, वो है आजमगढ़ की। ये बहुत ही महत्वपूर्ण सीट है और अगर आजमगढ़ पे आप देखें तो बीजेपी की तरफ से अखिलेश मिश्रा हैं, जबकि समाजवादी पार्टी की तरफ से दुर्गा प्रसाद यादव है। तो ये एक तरह से गढ़ कहा जा सकता है आजमगढ़ से, चूंकि अखिलेश यादव का सीधे सीधे नाता है, तो ऐसे में अगर आप देखें तो सीधे सीधे पवन जीतते हुए नजर आ रही है समाजवादी पार्टी।
मुस्लिम मतदाता यहां काफी अच्छी खासी संख्या में है। इसके अलावा बीजेपी ने तंज भी कसा था कि अगर इतना ही भरोसा था तो वहां से क्यों नहीं लड़े, तो इसके बावजूद अगर यहां आजमगढ़ में समाजवादी पार्टी है तो इसमें कोई सरप्राइज नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल नीतीश, यहां आजमगढ़ की अगर हम बात करें तो यहां कोई किसी तरह का सरप्राइज नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल, देखिए यहाँ का जो सोशल इक्वेशन है वही समझने के लिए काफ़ी है। करीब 50 प्रतिशत वोट तो यादव मुस्लिम को मिलाकर हो जाते हैं, 26 प्रतिशत जो है यादव है, 24 प्रतिशत मुस्लिम है। और दुर्गा यादव जो है एक ऐसे नेता है समाजवादी पार्टी के, एक बड़े यादव नेता के तौर पर हैं, उन्नीस सौ पचासी से लगातार वो जीतते रहे हैं। तो सोशल इक्वेशन भी और उनकी जो अपनी पहुँच रही है, ये दोनों चीज़ों को आप मिलाकर देखें तो ये जो नतीजे हम दिखा रहे हैं EXIT poll में कि आजमगढ़ से दुर्गा प्रसाद यादव जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो कोई हैरानी की बात नहीं है। पिछली बार 2017 में जो आजमगढ़ जिले की भी बात कर लें तो 10 सीटें थी, उनमें से 5 सीटें एसपी ने जीती थी, 4 बीएसपी ने और सिर्फ एक सीट बीजेपी को मिली थी, और वो भी रमाकांत यादव जो एसपी के नेता हैं उनके बेटे बीजेपी से खड़े हुए थे, तो उनकी अपनी पहुंच का वो नतीजा था।
तो यहां मनीष भी इस इलाके में गए हैं, आजमगढ़ में काफी घूमते हुए दिखाई दिए थे। मनीष, क्या आजमगढ़ की तस्वीर दिखाई दे रही है इस सीट के अलावा भी अगर बात की जाए आजमगढ़ और उसके आसपास के इलाके?
देखिए, पूरे आजमगढ़ को समझाने के लिए मैं एक बात कहूंगा कि MY factor के अलावा यहाँ पर एमडी फैक्टर बहुत ज़्यादा हावी हो रहा है, जो कि अखिलेश यादव के लिए चुनौती बन सकता है। वो है मुस्लिम और दलित। गुड्डू जमाली एक ऐसा नाम है, उर्फ गुड्डू जमाली, जो कि पहले बसपा के बहुत दिग्गज नेता थे, अब AIMIM की पार्टी से लड़ रहे हैं। उनका अपना एक अलग वोट बैंक है और जब भी वो जीते हैं तो मुस्लिम और दलित दोनों पार्टी को मिला के ही उनको वोट मिला है और इनका असर पूरा आजमगढ़ की दसों सीट पर होता है।
और चूंकि इस बार ओवैसी दलित वोट बैंक साधना चाहते हैं, लिहाजा वो बसपा के पुराने नेता को तोड़कर अपनी पार्टी में लेके आए हैं, तो इसका असर कहीं ना कहीं होगा।
जी।
मुस्लिम और दलित दोनों ही ये वोट बैंक जो है अखिलेश यादव का ही छिटकेगा और नुकसान कहीं ना कहीं सपा को हो सकता है।
बड़ा सवाल यह भी है कि क्या मुस्लिम वोट में विभाजन हो रहा है, क्योंकि अभी तक का जो EXIT POLL है और सर्वे है वो इस बार इशारा नहीं कर रहा है।
बिल्कुल, और बहुत इंटरेस्टेड लोग होंगे, जो तमाम व्यूअर्स हैं वो इंटरेस्टेड होंगे कौन कौन सी सीट पे कौन कौन सी पार्टी जीत रही है। तो EXIT POLL के हम आपको नतीजे दिखा रहे हैं। अब जरा निजामाबाद की तरफ बढ़ते हैं, ये भी काफी इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंसी है। तो अगर निजामाबाद में आप देखें तो बीजेपी के मनोज यादव यहां से कैंडिडेट हैं और समाजवादी पार्टी की तरफ से आलम बदी आजमी कैंडिडेट है। और यहां पर भी नाम से भी लग रहा है इस शहर के, और सीधे समाजवादी पार्टी जीतती हुई नजर आ रही है। पवन,
यहां नीतीश जी हमारे सहयोगी हैं, काफी वक्त बिताया था, आपकी एक रिपोर्ट यहां से याद आ रही है मुझे। इस यहां इस सीट पर जमीनी हालात क्या नजर आए थे, क्या इतना ही क्लियर है?
देखिए, ये निज़ामाबाद भी जो है वो मुस्लिम यादव जो कॉम्बिनेशन है वो यहाँ पर अच्छा है। करीब साठ हज़ार यादव हैं, चालीस हज़ार मुसलमान हैं। तो ये ये सीट, लेकिन इस सीट की चर्चा हाल में इसलिए हुई थी, आपको याद होगा जो अहमदाबाद ब्लास्ट मामले में जो फांसी की सज़ा हुई थी जिन सात लोगों को, छः को फांसी और एक को उम्र कैद हुई थी, उसमें से जो छः लड़के थे वो इसी विधानसभा निजामाबाद के अंतर्गत के रहने वाले थे, तो इसलिए अभी इसकी काफ़ी चर्चा हुई थी। लेकिन जो आलमबदी वहाँ से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार इस बार बने हैं वो पहले भी विधायक थे, लेकिन उनकी उम्र बहुत अधिक हो गई है और वहाँ थोड़ी नाराज़गी मैंने देखी थी वहाँ लोगों में।
बिल्कुल नीतीश, जरा जल्दी से हम अगली कुछ सीटों की बात कर लें, फिर आपसे वापस आपके पास लौटते हैं। अब जरा जो अगली सीट है वो है फूलपुर पवई की सीट। तो यहां से अगर आप देखें, राम सूरत राजभर बीजेपी के कैंडिडेट थे, जबकि समाजवादी पार्टी ने रमाकांत यादव को मैदान में उतारा था। और इधर भी अगर आप देखें तो समाजवादी पार्टी जीतती हुई नजर आ रही है। EXIT POLL के जो नतीजे हम दिखा रहे हैं,
अगली सीट बदलापुर है। बदलापुर की तस्वीर देख लेते हैं कि बदलापुर में क्या तस्वीर नजर आ रही है। ओम प्रकाश बाबा दुबे यहां मैदान में है और रमेश चंद्र मिश्रा के साथ उनका मुकाबला है। यहां कांटे की टक्कर है, टफ फाइट है बीजेपी और समाजवादी पार्टी के बीच।
टफ फाइट है
तो अपने आप में बड़ी बात यह है कि राजभर कैंडिडेट बीजेपी के टिकट पर समाजवादी को अगर टफ फाइट दे रहा है तो सवाल यह है कि क्या राजभर राजभर समाजवादी के साथ गए या राजभर बीजेपी के साथ बने रहे? इस गुत्थी में बहुत सारे वोट फंसे हैं।
बिल्कुल, तो अब जरा अगली सीट की तरफ बढ़ते हैं और अगली सीट जो है वो है सैयद राजा की सीट। यहां पर आप देखें सुशील सिंह बीजेपी के उम्मीदवार हैं, जबकि समाजवादी पार्टी ने मैदान में उतारा था मनोज कुमार सिंह को। लेकिन यहां यहां जो है वो पलटा है मामला एक तरह से, बीजेपी जो है वो जीतती हुई नजर आ रही है सैयद राजा सीट से। पवन,
दोनों ही ठाकुर कैंडिडेट हैं और इसका मतलब यह है कि ठाकुर बीजेपी के साथ खड़े हैं, उसमें कोई विभाजन नहीं हुआ है। गाजीपुर सदर चलते हैं, उसके बाद हमारे सहयोगी गाजीपुर में खूब घूमे हैं और फूलपुर, निजामाबाद, आजमगढ़, गोपालपुर इन सब सीटों पर गए हैं, उनसे भी रिएक्शन लेंगे। सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि गाजीपुर सदर की तस्वीर क्या आ रही है। संगीता बलवंत और जयकिशन साहू के बीच ये मुकाबला है।
और देखिए, बीजेपी की संगीता बलवंत समाजवादी पार्टी के जयकिशन साहू को कांटे की टक्कर दे रही हैं।
बिल्कुल।
और अगर बीजेपी यादव बहुल सीट पर कांटे की टक्कर दे रही है, नतीजा कुछ भी हो सकता है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।